दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि व्हाट्सएप बिजनेस ऐप में Community Group Kaise Banaye. जी हां दोस्तों, आपको पता होगा कि व्हाट्सएप बिजनेस ऐप में आपको Community Group बनाने का ऑप्शन नहीं मिलता है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको 100% जेन्युइन तरीका बताऊंगा जिससे आप अपने व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट में Community Group बना पाएंगे और उसको आसानी से यूज़ भी कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेरा व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट है और यहाँ पर देखिए कहीं पर भी कम्युनिटी क्रिएट करने का ऑप्शन नहीं है। यहाँ पर ऊपर जब आप तीन डॉट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है कम्युनिटीज़ का, लेकिन जब आप कम्युनिटी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ कहीं भी कम्युनिटी क्रिएट करने का ऑप्शन नहीं आता है। यानी कि अभी के टाइम पर व्हाट्सएप बिजनेस में Community Group बनाने का कोई भी ऑप्शन नहीं है। तो ऐसे में अगर आप अपने व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट पर Community Group बनाना चाहते हैं तो जो ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ उसको फॉलो कीजिए और बहुत ही आसानी से केवल पाँच मिनट के अंदर आप आसानी से अपने व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट में Community Group बना पाएंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के देख लेते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के देख लेते हैं कि क्या करना होगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने व्हाट्सएप बिजनेस ऐप को ओपन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे ऊपर तीन डॉट दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स का, आपको इस पर क्लिक करना है। सेटिंग्स में आने के बाद अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। फिर यहाँ आपको चैट्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर फिर से स्क्रॉल कीजिए। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा चैट बैकअप का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको एक काम करना है, आपको अपने व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट का चैट बैकअप ले लेना है, क्योंकि जो हम काम करने वाले हैं उसमें हमारा जो चैट है वो डिलीट हो सकता है। तो यहाँ पर आपको गूगल अकाउंट पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको एक ईमेल आईडी ऐड कर लेनी है अपने व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट में, जिसमें आपका सारा चैट, फोटो, वीडियो सब बैकअप हो जाएगा। और नीचे यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा बैकअप यूजिंग सेलुलर, इसको आप इनेबल रखिएगा। अगर आप वीडियोस का भी बैकअप लेना चाहते हैं तो यहाँ इंक्लूड वीडियोस वाले ऑप्शन को भी इनेबल कर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको बैकअप टू गूगल ड्राइव पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है only when I tap backup. ये चार चीज़ आप अच्छे से सेट कर लीजिएगा जैसे मैंने आपको बताया। इसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा बैकअप का, इस पर आपको क्लिक करना है और आपको अपने व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट का सारा चैट वगैरह बैकअप ले लेना है। तो यहाँ पर देखिए बैकअप हो रहा है, चार सौ अड़तीस के बी का सारा फाइल है, तो हम इसको बैकअप होने देते हैं। आपका जितना लंबा चैट वगैरह होगा उतना ज़्यादा ये टाइम ले सकता है। अब देखिए सारा कुछ बैकअप हो गया। अब यहाँ पर आपको बाहर आ जाना है। अब आप अपने व्हाट्सएप बिजनेस से बाहर आ जाइए। अब आपको आना है प्ले स्टोर पर। यहाँ पर आपको कोई थर्ड पार्टी ऐप नहीं यूज़ करना है। यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, आप देखते रहिए। आपको सर्च करना है व्हाट्सएप और व्हाट्सएप ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। तो मैंने ऑलरेडी व्हाट्सएप ऐप इंस्टॉल किया है, तो चलिए मैं इसको ओपन कर लेता हूँ।
अब यहाँ पर आपको एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना व्हाट्सएप बिजनेस नंबर डाल देना है और ऊपर कंट्री भी सेलेक्ट कर लीजिएगा। नंबर डालने के बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको यस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर ओटीपी आएगा तो ओटीपी डालकर आप वेरीफाई कर लीजिएगा। कई बार ये ऑटोमेटिक वेरीफाई कर लेता है। देखिए इसने ऑटोमेटिक वेरीफाई कर लिया। अब यहाँ कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर आपके अकाउंट का नाम ये उठा लेगा ऑटोमेटिक। अगर आप चाहें तो नाम वगैरह चेंज कर सकते हैं। फिर यहाँ नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पर आपका जो व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट है वो नॉर्मल अकाउंट में कन्वर्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर मैंने ऑलरेडी कई सारे कम्युनिटीज़ क्रिएट करके यहाँ पर मैंने देखा था और ये ट्रिक बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है। तो अभी मैं इसको पहले डिलीट कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं पहले इन सभी कम्युनिटीज़ को डिलीट कर देता हूँ ताकि मैं आपको फ्रेश एकदम दिखा सकूँ। तो देखिए अभी यहाँ पर कोई भी कम्युनिटी नहीं है। अब आपको क्या करना है, यहाँ कोने में कम्युनिटी का आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर आपको स्टार्ट योर कम्युनिटी पर क्लिक करना है। अब यहाँ गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर दीजिए। अब आपको जो भी कम्युनिटी बनानी है वो कम्युनिटी आप यहाँ पर क्रिएट कर लीजिए। जो भी आपको कम्युनिटी का नाम डालना है वो यहाँ पर डाल दीजिए। मैं यहाँ पर बिजनेस अकाउंट के लिए कम्युनिटी बना रहा हूँ तो यहाँ पर मैं बिजनेस कम्युनिटी रख देता हूँ नाम, और यहाँ पर आप डिस्क्रिप्शन भी लिख सकते हैं इसके बारे में। और यहाँ पर आप प्रोफाइल फ़ोटो पर क्लिक करके यहाँ से आप अपना प्रोफाइल फ़ोटो भी लगा सकते हैं गैलरी से जाकर। और अगर आपके पास प्रोफाइल फ़ोटो नहीं है तो यहाँ ये जो सर्कल दिया हुआ है गोल सा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे इमोजी मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आप लगा लीजिए कोई सा भी एक फ़ोटो। अब यहाँ पर आपको नीचे एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब देखिए आपकी कम्युनिटी क्रिएट हो जाएगी। कम्युनिटी क्रिएट होने के बाद अब आप इसमें जो जो ग्रुप्स को ऐड करना चाहते हैं उसको ऐड कर लीजिए। तो यहाँ पर नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा ऐड ग्रुप्स, इस पर क्लिक कीजिए। अब देखिए कम्युनिटी में आप कम से कम 101 ग्रुप्स को ऐड कर सकते हैं, जो कि बहुत ही कमाल की बात है। तो ग्रुप्स को ऐड करने के लिए दो ऑप्शन मिलता है, एक है क्रिएट न्यू ग्रुप, दूसरा एग्जिस्टिंग ग्रुप्स। अगर आपके पास पहले से ही कोई ग्रुप्स है तो यहाँ ऐड एग्जिस्टिंग ग्रुप्स पर क्लिक कीजिए और जो भी ग्रुप्स आपके पास हैं उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। जो जो ग्रुप्स आप ऐड करना चाहते हो उसको सेलेक्ट कर लीजिए और अगर किसी ग्रुप को रिमूव करना है तो उसको अनचेक कर दीजिए, वो हट जाएगा। ग्रुप को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और अब ओके कर दीजिए। अब देखिए आपके कम्युनिटी में ये ग्रुप ऐड हो जाएगा। यहाँ पर मैंने दो ग्रुप ऐड कर लिया है। अगर कोई ग्रुप आप क्रिएट करके ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ क्रिएट न्यू ग्रुप पर क्लिक कीजिए, नया ग्रुप क्रिएट कर लीजिए और उसको ऐड कर सकते हैं। अब देखिए ग्रुप तो मैंने ऐड कर लिया, यहाँ से हम बाहर आ जाते हैं। अगर आप कम्युनिटी में और भी सेटिंग्स करना चाहते हैं तो यहाँ ऊपर आपको तीन डॉट दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर कम्युनिटी इन्फो में आ जाइए। अब यहाँ से आप मेंबर्स को इन्वाइट कर सकते हैं और भी मेंबर्स को ऐड कर सकते हैं और भी ग्रुप्स को ऐड कर सकते हैं और यहाँ पर आप ग्रुप्स को मैनेज कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर आप कम्युनिटी को डीएक्टिवेट कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं।
ये सारी सेटिंग्स आप कर सकते हैं। अब चलिए हम देखते हैं कि व्हाट्सएप बिजनेस में इस कम्युनिटी को कैसे ले जाना है। तो सेम वही ट्रिक हमें यहाँ पर भी फॉलो करना है। यहाँ पर आपको पहले तीन डॉट पर क्लिक करना है, फिर सेटिंग्स में आ जाना है। अब यहाँ पर आपको चैट्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है, फिर नीचे आपको चैट बैकअप वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और देखिए यहाँ पर भी आपको फिर से बैकअप लेना होगा। तो यहाँ पर जो मैंने आपको सेटिंग बताई थी बैकअप लेने के लिए, वो सेटिंग आप यहाँ पर भी करके रखिएगा। यहाँ पर आपको गूगल अकाउंट ऐड कर लेना है एक, वही जो आपने बिजनेस अकाउंट में ऐड किया था वही वाला ऐड कर लीजिएगा। और यहाँ पर बैकअप टू गूगल ड्राइव में only when I tap backup पर क्लिक कर दीजिएगा और ये बैकअप यूजिंग सेलुलर इसको इनेबल रखिएगा। और अगर वीडियोस का बैकअप लेना है तो इसको भी इनेबल कर दीजिएगा। फिलहाल मैं इसको बंद कर देता हूँ, इसकी मुझे ज़रूरत नहीं है। अब ये सेटिंग करने के बाद आपको यहाँ बैकअप वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और अब आपको अपने व्हाट्सएप का ये सारा चैट वगैरह बैकअप ले लेना है। इससे पहले हमने व्हाट्सएप बिजनेस का बैकअप लिया था, उसको हमने इंपोर्ट किया अपने नॉर्मल व्हाट्सएप में। यहाँ पर हमने कम्युनिटी बनाया। अब ये सारा चीज़ हमें फिर से बैकअप ले लेना है और इसको बैकअप लेने के बाद अब यहाँ से आपको बाहर आ जाना है, व्हाट्सएप मैसेंजर से बाहर आ जाइए। अब आपको जाना है दोबारा से अपने व्हाट्सएप बिजनेस ऐप में और यहाँ पर आपका अकाउंट लॉग आउट हो गया होगा तो यहाँ लॉगिन पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको उस अकाउंट को दोबारा से लॉगिन करना है। तो एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए, वही वाला फ़ोन नंबर यहाँ पर डालिए जो आपका व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट था। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। नंबर डालने के बाद कंट्री सेलेक्ट कर लीजिएगा, फिर यहाँ नेक्स्ट कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको यस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर भी आपको वेरिफिकेशन करना होगा, तो यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिक वेरीफाई हो गया, कंटिन्यू कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पर आप अपने अकाउंट का नाम सेलेक्ट कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैं अपने अकाउंट का नाम रख देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी पड़ेगी, तो यहाँ कैटेगरी पर क्लिक कीजिए और जो भी आपके बिजनेस अकाउंट का कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, ये ज़रूरी होता है बिजनेस अकाउंट में। इसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे हम नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो हो सकता है आपके सामने रिस्टोर एंड बैकअप का पेज आए। अगर रिस्टोर एंड बैकअप करने को बोलेगा तो आप रिस्टोर कर लीजिएगा, लेकिन मेरे में नहीं आया, हो सकता है आप में भी ना आए। अब देखिए यहाँ पर आप देख पाएंगे ये व्हाट्सएप कम्युनिटी यहाँ पर आ चुकी है। ये ट्रिक बहुत ही कमाल का है, इससे आप अपने किसी भी व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट में कम्युनिटी क्रिएट कर सकते हैं और इस कम्युनिटी को आप चला भी सकते हैं। यहाँ कम्युनिटी पर क्लिक कीजिए, यहाँ से आप ऐड ग्रुप पर क्लिक करके और भी ग्रुप्स को ऐड कर सकते हैं। किसी ग्रुप को रिमूव करना है तो यहाँ से आप उसको रिमूव भी कर सकते हैं।
और अगर आपको इसमें कुछ सेटिंग करनी है, मेंबर्स को इनवाइट करना है, तो यहाँ तीन डॉट पर क्लिक कीजिए, कम्युनिटी इन्फो में आइए और यहाँ से आप सेम वही सारी सेटिंग्स कर सकते हैं जो आप व्हाट्सएप ऐप में अपनी कम्युनिटी में करते थे। तो हमने बेसिकली किया क्या है, हमने पहले अपने व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट को नॉर्मल अकाउंट में किया था, उसके बाद हमें वहाँ पर कम्युनिटी क्रिएट करने का ऑप्शन मिला तो वहाँ पर हमने व्हाट्सएप कम्युनिटी क्रिएट कर ली। कम्युनिटी क्रिएट करने के बाद हम लोगों ने दोबारा से अपने उस व्हाट्सएप अकाउंट को व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट में कन्वर्ट कर लिया और वहाँ पर हमने एक छोटा सा काम किया था, अपने चैट का हम लोगों ने बैकअप लिया था। जब आप चैट का बैकअप लेते हैं तो आपके सारे अकाउंट, ग्रुप, कम्युनिटी सब कुछ बैकअप हो जाता है। उस बैकअप को हमने दोबारा से यूज़ किया अपने व्हाट्सएप बिजनेस में और जो कम्युनिटी हमने क्रिएट किया था वो कम्युनिटी हमारे व्हाट्सएप बिजनेस ऐप में आ गया और इसको हम यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही छोटा सा चीज़ है लेकिन बहुत ही कमाल का है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।